अरस्तु ने कहा है मनुष्ची अपने सबसे अच्छे रूप में सभी जीवों में सबसे उदार होता है लेकिन यदि कानून और न्याय नहों तो वो सबसे खराब बन जाता है हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम मनुवार परशन है और मेरे चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज मैं आपसे न्याय के विशय में बात करूँगी जो प्रत्यक इंसान से जुड़ा हुआ है मगर बड़े दुख की बात यह है कि कुछ मनुष्यों की बुद्धी इतनी अधिक अप और इपको है कि वह न्याय के लिए भी दूसरों पर डिपेंड रहते हैं दोस्तों इंसान को न्याय की सदा जरूरत पढ़ती है मनुष्य के पास बुद्धी है और जिसके पास बुद्धी है उसके लिए न्याय अति आवश्यक है न्याय से ही धर्म की उत्वत्ती हुई है जो मनुष्य के को जानवरों से बिन्ने बनाता है और मनुष्य की विक्सित बुद्धी का परचायक है धर्म एक अच्छे और सकारात्मक दर्शिकोर्ण का भी परचाएगा जब यह धर्म सम्मत नहीं होता तो पीछे एक पच्तावा छोड़ जाता है और हमारी आत्मा को भी पुर्ण रूप से शांती नहीं मिलती अधर्म के साथ नयाय परतिशोद में तबदील हो जाता है यह एक नकारातमक दर्श्चिकोर्ण भी है नयाय और परतिशोद में ज़रा सांतर है परतिशोद से ज़रा देर के लिए खुश्ची मिलती है किन्तु मन पूर्न रूप से शांत नहीं हो पाता और आत्मकलानी सधा साथ रहती है जैसे कि एक कथा में काल फैलों ने एक रोध के वशिवीत होकर ब्रह्मा का पाच्वा मस्तक धड़ से अलग कर दिया था जिससे ब्रह्म हत्या के फल सरूपा एक स्त्री पैदा हुई जो 14 वर्षों तक उनका पीछा करती रही जब भगवान भी इससे मुक्त नहीं हो पाए तो मनुश्य की विसाती क्या इसलिए मनुश्य को एक बात पर गौर करना चाहिए कि जो निड़ना क्रोध में लिया गया हो वो सही कैसे हो सकता है इसलिए क्रोध को पुन रूप से शान्थ हो जाने दे फिर ही सही निड़ना ही लिया जब महभारत का युद्ध हुआ तो भगवान श्री कृष्ण ने धर्मसंबत निड़ने लिया वे चाहते तो युद्ध करके नायक भी बन सकते थे किन्तो उन्होंने अर्चुन का सार्थी बनना ही उप्योगत समझा उनके पास जच्टरंगीनी सेना थी परन्तु उन्होंने उसका दुरुप्योग नहीं किया क्योंकि वे जानते थे कि युद्ध से किसी का भी भला नहीं हो तकता क्रपया मेरे वीडियो को लाइक शेर और कमेंट करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बगल में जो घंटी का निशान है उसे दबाना ना भूलें जिससे मेरे नए वीडियो उसके पूरे अपडेट साब तक पहुँचते रहें धन्यवाद क्रण्यवार वाइयो विस्त, हन्यवाद का वीडियो क्रया क्रण्यवust क्रण्यव क्रदेक झाल झाल